तो आज के इस वीडियो लेक्चर में हम जानेंगे कि शिक्षण सहायक सामग्री होती क्या है, इसका महत्व क्या है, इसकी उपयोगिता क्या है, इसके प्रकार कौन-कौन से हैं। तो ये बहुत सारे बिंदु हैं जिस पर आज के इस वीडियो लेक्चर में हम चर्चा करेंगे। तो हम शुरू करते हैं। अगर सबसे पहले हम शिक्षण सहायक सामग्री की बात करें कि शिक्षण सहायक सामग्री होती क्या है, तो देखिए नाम से पता चल रहा है शिक्षण सहायक सामग्री मतलब ऐसी सामग्री जो शिक्षण में सहायता कर रही है। किसके शिक्षण में? कक्षा कक्ष में जो शिक्षण अधिगम प्रक्रिया होती है, जो शिक्षक जब बच्चों को किसी विषय वस्तु का ज्ञान दे रहा होता है तो उस दौरान उस विषय वस्तु को सही तरीके से बच्चों तक पहुंचाने के लिए शिक्षक जिस सामग्री का प्रयोग करता है उसको हम कहते हैं शिक्षण सहायक सामग्री। तो कक्षा कक्ष में अध्यापन के दौरान विषय वस्तु को समझाते समय शिक्षक जिन जिन साधनों, उपकरणों, इसमें क्या क्या चीजें आ जाती हैं, वास्तविक वस्तु, चित्र, चार्ट या कोई भी तकनीक, कोई भी उपकरण। तो कक्षा में शिक्षक जब बच्चों को पढ़ाते समय किसी भी उपकरण का प्रयोग करता है ताकि वो जो बच्चों को पढ़ा रहा है उसको और अच्छे तरीके से पढ़ा सके, समझा सके, तो उस जो वो वस्तु है, वो चीज़ है, वह शिक्षण सहायक सामग्री अथवा शैक्षिक उपकरण साधन कहलाते हैं। तो कक्षा कक्ष में अध्यापन के समय शिक्षक जिन भी साधनों का प्रयोग करता है ताकि शिक्षण अधिगम प्रक्रिया और अच्छी हो सके, बच्चों को विषय वस्तु का ज्ञान और स्पष्टता से दिया जा सके, तो उन सभी सामग्रियों का जिसका शिक्षक प्रयोग कर रहा है उसे हम कहते हैं शिक्षण सहायक सामग्री। तो इन उपकरणों द्वारा सीखा ज्ञान न केवल विद्यार्थियों में उत्साह जागृत करता है, वरन सीखे हुए ज्ञान को लंबे समय तक उनकी स्मृति में भी संजोए रखता है। अब मान लो आप में से बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने कभी समुद्र नहीं देखा होगा, जिन्होंने कभी आ, सामने शेर नहीं देखा होगा, जिन्होंने नदी नहीं देखी होगी, जिन्होंने ताजमहल नहीं देखा होगा। बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जिन्होंने सामने कभी आ, अमेरिका के जो पुराने राष्ट्रपति थे डोनाल्ड ट्रंप, उनको भी आपने नहीं देखा होगा, लेकिन आप उनको पहचानते हैं कि डोनाल्ड ट्रंप कैसे हैं, ओबामा कैसे हैं, ताजमहल कैसा दिखता है, समुद्र कैसा होता है, ये आप सबको पता है। क्यों पता है? क्योंकि आपने उसको कहीं ना कहीं चित्र के माध्यम से, वीडियो के माध्यम से कहीं ना कहीं आपने उसको देखा है और आप उसको देखकर आप उसको इतने अच्छी तरीके से पहचान गए हो कि जब आप उसके सामने जाओगे या लाखों में से भी कोई एक फोटो आप अगर उसकी होगी तो आप उसको पहचान लोगे, हाँ यही ताजमहल है।
यही कुतुब मीनार है। तो शिक्षण सहायक सामग्री क्या है? वो सामग्री जिसका प्रयोग अपने शिक्षण को और प्रभावशाली बनाने के लिए विद्यार्थियों तक विषय वस्तु का ज्ञान और अच्छे तरीके से पहुँचाने के लिए उन सामग्रियों का प्रयोग कर रहा है। तो इससे सीखा हुआ ज्ञान विद्यार्थियों के मस्तिष्क में लंबे समय तक रहता है। तो शैक्षिक उपकरणों की मदद से शिक्षक भी अपने अध्यापन के प्रति उत्साहित रहता है। एक और जहाँ बच्चे अध्ययन के प्रति उत्साहित रहते हैं, उनको देखकर कि वीडियो के द्वारा बच्चों को पढ़ाया जा रहा है, कोई मॉडल के द्वारा पढ़ाया जा रहा है, तो जो उत्साह बच्चों में होता है उसी तरह का उत्साह शिक्षकों में भी होता है कि हम अपने विषय वस्तु को बहुत ही अच्छे तरीके से बच्चों तक पहुँचा सकते हैं। आज वही शिक्षक विद्यार्थियों के लिए आदर्श होता है जो अपने विषय वस्तु को रोचक सामग्री के माध्यम से प्रस्तुत करता है, क्योंकि ये न केवल विद्यार्थियों का ध्यान केंद्रित करता है बल्कि उन्हें उचित प्रेरणा भी देता है। परिणाम स्वरूप कक्षा का वातावरण हमेशा सकारात्मक बना रहता है और एक अध्ययन का माहौल रहता है। सीखने वाला बहुत ही रुचि से सीखता है, सिखाने वाला भी खुशी खुशी सिखाता है, तो कक्षा कक्ष का वातावरण बहुत ही अच्छा बना रहता है, सकारात्मक रहता है। इनकी उपयोगिता और महत्व क्या है कि शिक्षण में नवीनता आती है। जो शिक्षण अधिगम प्रक्रिया जो रोजाना की है उसमें एक नवीनता आती है। जब नए नए संसाधनों के माध्यम से, साधनों के माध्यम से जब शिक्षक विषय वस्तु का ज्ञान बच्चों को और स्पष्ट तरीके से पहुँचाने की कोशिश करता है तो शिक्षण में एक नवीनता आती है। प्रत्यक्ष अनुभव प्रदान करने में सहायक। अगर मान लो मैं अगर आपको या आपके शिक्षक आपको ताजमहल के बारे में बता रहे हैं, लाल किला के बारे में बता रहे हैं, तो अब उसको बताने के लिए वो ये ज़रूरी तो नहीं या ये संभव तो नहीं आपको जिस विषय के बारे में बता रहे हैं आपको वहाँ तक ले जाएँ। ताजमहल के बारे में बता रहे हैं ताजमहल ले जाएँ, कुतुब मीनार के बारे में बता रहे हैं कुतुब मीनार ले, ले जाएँ, या राम सेतु के बारे में बता रहे हैं तो आपको रामेश्वरम ले जाएँ। ऐसा संभव नहीं हो सकता। तो फिर क्या होता है कि इन साधनों के माध्यम से, फोटो के माध्यम से, वीडियो के माध्यम से बच्चों को प्रत्यक्ष अनुभव प्रदान करने में सहायक होती हैं ये सामग्रियाँ। अब मान लो मुझे शेर दिखाना है तो मैं जंगल में जाके ये संभव तो नहीं है, तो क्या करेंगे, या तो आपको चिड़ियाघर के शेर कराएँगे, नहीं तो दूसरा काम है अगर कक्षा में बताना हुआ तो आपको उसकी फोटो या वीडियो दिखाएँगे। तो प्रत्यक्ष अनुभव प्रदान करने में ये सहायक है। इसी तरह से विषय वस्तु को सरल बनाने में सहायक है। कठिन से कठिन चीज़ों को भी इनके माध्यम से बहुत सरल रूप में बच्चों तक पहुंचाया जा सकता है। भाषाई कौशल के विकास में सहायक है। हिंदी में हम लिखने, पढ़ने, बोलने, सुनने, ये जो भाषाई कौशल है इसके विकास में सहायक है। इन सामग्रियों के माध्यम से बच्चों के भाषाई कौशल को बहुत ही अच्छे तरीके से विकसित किया जा सकता है। कुशलता पूर्वक पढ़ाने में सहायक होती है सामग्रियाँ।
कठिन अंशों के स्पष्टीकरण में सहायक कि कठिन से कठिन अंशों को बहुत ही आसान तरीके से इन सामग्रियों के माध्यम से स्पष्ट किया जा सकता है। अगर मान लो हम बच्चों को पढ़ा रहे हैं कि भूस्खलन क्या होते हैं या सुनामी क्या होती है, तो अब ये चीज़ें हैं जो नए नए शब्द हैं, अब इसको मुँह से बताना उतने अच्छी तरीके से हो सकता है बच्चों को नहीं पता चले, लेकिन वीडियो के माध्यम से वो चीज़ अगर हम दिखाएँ तो एक कठिन से कठिन चीज़ें भी बच्चे बड़े आसानी से समझ सकते हैं। ज्ञान के स्थायीकरण में सहायक होते हैं कि इनके द्वारा सीखा गया ज्ञान बच्चों के मस्तिष्क में लंबे समय तक रहता है। कम समय में अधिक ज्ञान दिया जा सकता है इनके माध्यम से। पाठ पर ध्यान केंद्रित करने में सहायक होती हैं। विद्यार्थियों को सक्रिय बनाने में, क्योंकि विद्यार्थी कक्षा में रुचि लेता है और कक्षा में सक्रिय रहता है, उसको ध्यान से देखता है, समझता है, प्रश्न करता है, प्रश्नों के उत्तर देता है। शिक्षण में विविधता लाने में सहायक है कि अलग अलग साधनों के माध्यम से अलग अलग अगर शिक्षण साधनों का प्रयोग किया जाए तो शिक्षण में विविधता आती है। बच्चे भी सक्रिय रहते हैं कक्षा में, शिक्षकों को भी मजा आता है, बच्चों को भी मजा आता है और शिक्षण अधिगम प्रक्रिया बहुत ही प्रभावशाली होती है। शिक्षण को रोचक बनाने में सहायक है, इसके द्वारा शिक्षण को और अधिक रोचक बनाया जा सकता है और बच्चों के समक्ष प्रस्तुत किया जा सकता है। अनुशासन बनाए रखने में सहायक है, क्योंकि जब कक्षा में बच्चे रुचि लेते हैं, कक्षा में बच्चों का ध्यान रहता है तो अनुशासन अपने आप कक्षा में बना रहता है। कम गति से सीखने वाले बालकों के लिए जो जिन जो बा, बालक ऐसे हैं जिनको सीखने में थोड़ा समय लगता है, जल्दी से नहीं सीख पाते, वो बच्चे भी ऐसे सामग्रियों के माध्यम से चीज़ों को जल्दी सीखने लगते हैं। वैज्ञानिक दृष्टिकोण के विकास में सहायक है कि इनके माध्यम से बच्चों के वैज्ञानिक दृष्टिकोण का विकास होता है। बच्चे सही चीज़ों को पहचानने लगते हैं। बच्चे सही आ, कोई अगर विषय वस्तु है, कोई अगर अवधारणा है तो बच्चे उसके पीछे का जो आ, एक कारण होता है वो भी बता सकते हैं। तो इसके माध्यम से बच्चों में वैज्ञानिक दृष्टिकोण का विकास होता है। मान लो अगर हम बच्चों को जल चक्र का बताएँगे कि जल चक्र कैसा होता है, तो एक मुँह से बताना होता है और एक उनको दिखाकर इन सामग्रियों के माध्यम से। तो आपको ही पता है कि अगर हम वीडियो दिखाएँ या एक पूरा एक मॉडल या एक हम चार्ट के थ्रू अगर के चार्ट के द्वारा बच्चों को दिखाएँ तो बच्चा उसको और स्पष्ट तरीके से समझ सकता है और इसके पीछे का वैज्ञानिक कारण भी बच्चों को पता चल चल सकता है। तो इसके माध्यम से बच्चों का वैज्ञानिक दृष्टिकोण का विकास होता है। कल्पना शक्ति का विकास इनके माध्यम से कल्पना शक्ति के विकास में भी ये सहायक है। अब शैक्षिक उपकरणों साधनों के विविध रूप एवं उनका प्रयोग, किनके अलग अलग रूप कौन से हैं? तो श्रव्य साधन, कि श्रव्य साधन कौन से साधन है जिनके माध्यम से बच्चों को सुनकर ज्ञान प्राप्त करने में जो सहायक होते हैं। दृश्य साधन, दृश्य का मतलब दिखना, जो बच्चों को दिखाकर कक्षा कक्ष में शिक्षण के समय शिक्षक कुछ साधन ऐसे होते हैं जिनको दिखाकर बच्चों को विषय वस्तु को स्पष्ट करता है और कुछ साधन ऐसे होते हैं जो सुनाई भी देते हैं और दिखाई भी देते हैं। तो तीन साधन है, श्रव्य जो सुनाई देते हैं, दृश्य जो दिखाई देते हैं और श्रव्य दृश्य जो दिखाई भी देते हैं, सुनाई भी देते हैं। तो हम एक एक साधन की बात करते हैं। सबसे पहले अगर हम श्रव्य साधन की बात करें तो इनके द्वारा सहायक सामग्री को श्रव्य रूप में अर्थात श्रवण सुनने के रूप में विद्यार्थियों के समक्ष प्रस्तुत किया जाता है। और ये सामग्री कौन कौन सी है? रेडियो। आपको पता है कि रेडियो के माध्यम से भी बच्चों को ज्ञान के, अब रेडियो से ज्ञान कैसे प्राप्त होता है कि आपको पता है बहुत सारे कार्यक्रम हैं रेडियो के माध्यम से प्रसारित होते हैं। इसके अलावा हमने देखा है समाचार है और आपने देखा होगा हमारे जो प्रधानमंत्री हैं उनके मन की बात, इस तरह से बहुत सारे कार्यक्रम जो रेडियो के माध्यम से प्रसारित होते हैं, जो दूर दराज के क्षेत्रों में रहने वाले बच्चे भी इनके माध्यम से ज्ञान प्राप्त कर सकते हैं। टेप रिकॉर्डर जो आपने देखा, टेप जिसमें रिकॉर्डिंग भी कर सकते हैं, रिकॉर्ड कर सकते हैं आवाज़ को और किसी की रिकॉर्ड की गई आवाज़ को सुन भी सकते हैं। और इसको आपने देखा होगा पुरानी फ़िल्मों में होता था अक्सर ये, इसको ग्रामोफोन कहते हैं। और इसको भी आपने देखा होगा पुरानी फ़िल्मों में अक्सर रिकॉर्ड के लिए जो पुलिस वाले जो रिकॉर्ड करते थे आवाज़ जब फ़ोन आता था किसी का, तो इस तरह की सामग्री का, तो ये इसके द्वारा भी जो बच्चों के श्रव श्रवण कौशल का विकास किया जा सकता है। इन सामग्रियों के द्वारा जो भी बच्चों को ज्ञान पहुँचाया जा, जाता है वो श्रव्य रूप में अर्थात श्रवण के रूप में पहुँचाया जाता है, तो इसको लिंगुआफोन कहते हैं। इसी तरीके से हम दृश्य साधन की बात करें तो जैसे श्रव्य साधन बच्चों को सुनाकर ज्ञान प्राप्त करना, तो दृश्य में क्या है कि बच्चों को दिखाकर ज्ञान प्राप्त करना। इनके द्वारा सहायक सामग्री को दृश्य रूप में विद्यार्थियों के समक्ष प्रस्तुत किया जाता है। अब इस साधन कौन-कौन से हैं जिसके माध्यम से, जिसको दिखाकर बच्चों को ज्ञान प्रदान किया जाता है, तो पुस्तक हो गई, चार्ट हो गए, पोस्टर हो गए, संग्रहालय हो गए, बुलेटिन बोर्ड हो गए जो विद्यालय में होते हैं, मानचित्र हो गए। इसके अलावा वास्तविक वस्तुएँ हो गई जैसे पेन, पेंसिल, टेबल, ये सब वास्तविक वस्तुएँ हैं। तो इनके ये कुछ ऐसे साधन हैं जो कक्षा कक्ष में शिक्षण के दौरान अध्यापक विद्यार्थियों को ये चीज़ें दिखाकर विषय वस्तु का ज्ञान प्रदान करने की कोशिश करता है। मान लो शेर के बारे में बता रहे तो शेर का चित्र दिखा दिया, समुद्र के बारे में बता रहा है तो उसका चित्र दिखा दिया, फल के बारे में बता रहा है तो फल का चित्र दिखा दिया। तो दिखाकर ज्ञान प्राप्त करते करता है शिक्षक इसके माध्यम से, बच्चों को जो ज्ञान प्रदान किया जाता है दिखाकर।
इसी द्वारा श्र, इसी के साथ हम देखते हैं श्रव्य दृश्य सामग्री। तो श्रव्य दृश्य सामग्री कौन सी है? इनके द्वारा सहायक सामग्री को श्रव्य और दृश्य दोनों रूप में विद्यार्थियों के समक्ष प्रस्तुत किया जाता है। तो ये साधन कौन से हैं? टेलीविज़न, जिसको दूरदर्शन कहते हैं। कंप्यूटर, जब उसमें स्पीकर और नेट लगा दिया जाए तो बच्चा सुन भी सकता है, देख भी सकता है। चलचित्र मतलब सिनेमा, कई बार जो ज्ञानवर्धक फ़िल्में होती हैं, शैक्षिक फ़िल्में होती हैं, उसको भी बच्चों को आ, इसी श्रव्य दृश्य माध्यम से दिखाया जाता है। तो आपको समझ में आ गया होगा कि आ, हम बात कर रहे हैं कि शिक्षण सहायक सामग्री क्या है, इसके अलग-अलग प्रकार कौन से हैं, श्रव्य दृश्य, श्रव्य दृश्य। और अब हम देखते हैं कि इनको जब प्रयोग किया जाए तो कौन-कौन सी सावधानियाँ बरतनी चाहिए। तो सबसे पहले वास्तविक वस्तु की अनुपस्थिति में प्रयोग हो। वास्तविक वस्तु की अनुपस्थिति में मान लो आपको बच्चों को अगर हम जैसे बात कर रहे हैं कि बच्चों को अगर हम दिखाना चाहते हैं, इंडिया गेट दिखाना चाहते हैं, लेकिन अगर कोई बच्चा मध्य प्रदेश में रहता हो, मध्य प्रदेश का बच्चा, उसको अगर इंडिया गेट के बारे में बताना हो, राष्ट्रपति के बारे में बताना हो, तो ये संभव नहीं कि बच्चों को हर बार वहीं पे ले जाया जा सके। इसमें खर्चा भी लगेगा, समय भी लगेगा। तो जब वास्तविक वस्तु नहीं है तो अब क्या किया जा रहा है, फिर हो सकता है कि राष्ट्रपति भवन या इंडिया गेट के बच्चों को फोटो दिखाई जाए, वीडियो दिखाया जाए। तो वास्तविक अनुपस्थिति, वास्तविक वस्तु की अनुपस्थिति में इसका प्रयोग होना चाहिए। आकर्षक होनी चाहिए, सुंदर एवं स्पष्ट होनी चाहिए, विषय के साथ संबंध हो कि जो विषय अगर आप मान लो बच्चों को व्याकरण के बारे में पढ़ा रहे हो, व्याकरण में विशेषण के बारे में पढ़ा रहे हो, तो आपका जो मॉडल है, जो सामग्री है, वो भी कौन सी होनी चाहिए, व्याक वो भी विशेषण की होनी चाहिए, संज्ञा की नहीं होनी चाहिए। तो जो विषय पढ़ा रहे हो सामग्री भी उसी से संबंधित होनी चाहिए। विद्यार्थियों के समझ और रुचि के अनुकूल हो, कि उनके स्तर के अनुकूल हो। कक्षा देखी जाए कि छोटी कक्षा है, बड़ी कक्षा है, उसी तरह से, उसी प्रकार उनके स्तर और समझ के अनुकूल इन सामग्रियों को बनाया जाए। उचित आकार की हो, ना अत्यधिक छोटी ना हो जो बच्चों को दिखे ही ना, इतनी आकार की हो कि कक्षा में जो आखिर में जो बच्चा बैठता है उसको भी आराम से दिख जाए। उद्देश्य प्राप्ति में सहायक हो कि जिस उद्देश्य की प्राप्ति हेतु शिक्षक उसका प्रयोग कर रहा है उन उद्देश्यों की प्राप्ति में सहायक हो। और शिक्षण सहायक सामग्री में विविधता हो। विविधता का मतलब ये नहीं कि सिर्फ आप चार्ट का ही प्रयोग कर रहे हो, आप चार्ट का प्रयोग करो, आप श्रव्य साधन का प्रयोग करो, दृश्य साधन का प्रयोग करो, श्रव्य दृश्य दोनों का प्रयोग करो, मॉडल लाओ, तो आप बदल बदल के सामग्रियों का आपको प्रयोग करना है। तो इसमें विविधता होनी चाहिए। एक ही प्रकार का प्रयोग करेंगे तो बच्चे भी ऊब जाएँगे। योजनाबद्ध तरीके से सामग्री को प्रस्तुति का प्रस्तुतिकरण किया जाए कि एक योजना के अनुसार कि कब प्रस्तुत करना है कक्षा में, किस समय बच्चों को दिखाना है, तो एक योजना होनी चाहिए। ये नहीं कि बच्चों को जाके सामने रख दिया, नहीं, एक योजनाबद्ध तरीके से इसका प्रयोग किया जाए।
अधिक महंगी ना हो और सरलता से उपलब्ध हो सके, कि ज़्यादा महंगी नहीं होनी चाहिए। पूर्ण जानकारी के बाद ही सामग्री का प्रयोग करना चाहिए, क्योंकि शिक्षण सहायक सामग्री जो है आपको पहले उसका पूरा ज्ञान होना चाहिए, तभी आप उसको प्रयोग करो। अगर आपको ही उसका ज्ञान नहीं है तो बच्चों के समक्ष रख भी दोगे तो आप उसको बताओगे कैसे? तो पूर्ण सामग्री पूर्ण जानकारी के बाद ही इसका प्रयोग करना चाहिए। तो आज के इस वीडियो लेक्चर में हमने देखा कि शिक्षण सहायक सामग्री होती क्या है, उसकी आवश्यकता और महत्व क्या है, इसका प्रकार, इसके कौन-कौन से प्रकार हैं और इनका प्रयोग करते समय कौन-कौन सी सावधानियां बरतनी चाहिए। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा आप अपने सुझाव ज़रूर दीजिएगा और बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा, और आपको अच्छा लगे तो अपने दोस्तों के साथ भी ज़रूर साझा कीजिएगा इसको। आप सबका बहुत-बहुत धन्यवाद।